नगर परिषद की दमकल की गाड़ी में ड्राइवर नहीं, corona काल से अपने पति के कंधों पर परिवार चलाने के लिए अनादिकाल से काव्या ब्यूटी पार्लर और ब्यूटी पार्लर पूनम बारापात्रे में सिलाई का काम करती आ रही हैं। 11 दिसंबर 2021 को शनिवार की रात करीब डेढ़ बजे दुकान में आग लग गई और करीब सात से आठ लाख की लूट हो गई।
हालांकि यह सच है कि घटना से कारोबार प्रभावित हुआ है। आग के कारणों का अभी तक पता नहीं चल पाया है। अनिल बारापात्रे ने आरमरी थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई है। घटना की आगे की जांच मनोज कलबंदे के मार्गदर्शन में की जा रही है। आग बुझाने के लिए फायर ब्रिगेड को बुलाने के लिए नगर परिषद शस्त्रागार को बुलाया गया। ड्राइवर नहीं होने के कारण फायर ब्रिगेड को नहीं भेजा जाएगा। यह ब्यूटी पार्लर हितकारिणी कॉलेज के सामने है और पूनम बारापात्रे के स्वामित्व में है। नगर परिषद शस्त्रागार में फायर ब्रिगेड के पास कोई चालक नहीं है। इस संबंध में नगर परिषद की ओर से दमकल वाहन पर चालक के पद को भरने के लिए टेंडर जारी कर दिया गया है, लेकिन आज तक भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई है। शस्त्रागार निवासी हालांकि नगर परिषद प्रशासन से नाखुश है, क्योंकि शहर में आग जैसी बड़ी घटनाओं में वाहनों का कोई उपयोग नहीं होता है। अहेरी से INBCN NEWS के लिए आसिफ पठान की रिपोर्ट।